हेलो बच्चों, today we will learn class nine math chapter four exercise 4.2। बच्चे इस वीडियो में हम लोग क्या क्या करेंगे, Exercise 4.2 के ये जो क्वेश्चन है question number three and question number four, question number three and question number four को हम लोग क्या करेंगे, पढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर थ्री क्या बोला जा रहा है, तो क्वेश्चन नंबर थ्री में बोला जा रहा है कि find out if the values written beside the polynomial, जो भी वैल्यू लिखा है पॉलिनोमियल के बगल में, जो भी वैल्यू लिखा है पॉलिनोमियल के बगल में, जो भी वैल्यू लिखा है पॉलिनोमियल के बगल में, देखिए यहाँ पर एक एक वैल्यू है, यहाँ पर दो दो वैल्यू है, ठीक है ना। लिखा है आर there zeros, क्या वो उसका जीरोस है। जीरोस मतलब होता है कि अगर मैं इस पर्टिकुलर वैल्यू को इसके अंदर यहाँ पर रख दूँ तो अगर इसका जीरो आंसर आ गया मतलब कि ये जीरोस है। इसको यहाँ पर रखूँगा, अगर ये इसका आंसर जीरो आ गया मतलब कि जीरोस है। पहले इस वाले वैल्यू को यहाँ पर रखूँगा और फिर इस, इस वाले वैल्यू को यहाँ पर रखूँगा। अगर दोनों को रखने पर दोनों में जीरो आता है तो वो उसका जीरोस होगा, ठीक है। तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं और समझते हैं। देखिए ना बच्चे, तो सबसे पहले क्या है बच्चे, क्वेश्चन दिया हुआ है, तो हम सबसे पहले लिखते हैं कि P x is equal to three x plus one है। पुटिंग करना है इसको, तो पुट करते हैं, तो सेम सेम ऐसे पुट करते हैं, तो बोलेंगे कि putting, putting x is equal to minus one by three. तो पुटिंग करते हैं ना, तो यहाँ पर बोलोगे कि पी को तो पी लिख दिया, x का वैल्यू है minus one by three is equal to three को तो थ्री लिख दिया, x का वैल्यू है minus one by three plus one, ठीक है ना। अब देखिए इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब ये है कि थ्री को तो थ्री लिख दिया, नंबर और ब्रैकेट के बीच में मल्टीप्लाई का साइन और माइनस वन बाय थ्री, तो इसको ब्रैकेट लगा दो और प्लस वन है, ठीक है ना। अब देखिए ना यहाँ पर क्या होगा बच्चे, थ्री न्यूमरेटर थ्री डिनोमिनेटर दोनों क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा। कैंसिल आउट हो जाएगा मतलब कि यहाँ पर वन और वन आएगा, ठीक है ना। वन का मैं वन से मल्टीप्लाई करूँगा ना तो कितना आएगा बच्चे, वन ही आएगा, लेकिन यहाँ पर है प्लस और माइनस तो हो जाएगा माइनस, और यहाँ पर प्लस वन, तो one multiply one sorry minus one plus one क्या आ गया, जीरो आ गया, क्या आ गया, जीरो आ गया। तो आप बोलोगे कि since p minus one by three, p of minus one by three is equal to zero, देखो जीरो के इक्वल आ गया है, therefore x is equal to minus one by three is the zeros of the given polynomial. देखिए जीरो के इक्वल आया है, it means वो जीरोस ऑफ पॉलिनोमियल होगा। अगर जीरोस के इक्वल नहीं आता, देखिए यही पूछा था ना कि जीरोस ऑफ पॉलिनोमियल है या नहीं है, तो जीरो के इक्वल आया है मतलब कि वो जीरोस ऑफ पॉलिनोमियल है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर सेकंड को सॉल्व करता समझाता हूँ। सेम इसी तरीके से इसको भी वैसे मैं बोलूँगा कि यहाँ पर क्या है बच्चे, यहाँ पर क्या है, p x is equal to x plus two है। यहाँ पर मैं पुटिंग करूँगा कि putting Putting x is equal to minus two, x equal to minus two put कर रहा हूँ, तो यहाँ पर p को p लिख दिया, x के जगह पे क्या बच्चे माइनस टू पुट कर दिया, तो x के जगह पे क्या कर दूंगा माइनस टू पुट कर दिया, और यहाँ पर प्लस है टू है तो टू लिख दिया, माइनस टू प्लस टू क्या हो गया जीरो हो गया। तो आप बोलोगे कि since p minus two is equal to zero, किसके जीरो जीरो के इक्वल आ गया, therefore x is equal to minus two is the zeros of the polynomial. Simple सा लिख दिए जीरोस ऑफ द पॉलिनोमियल, और यही क्या हो गया आपका प्यारा सा आंसर हो गया। अब देखिए क्वेश्चन नंबर जो थर्ड है, क्वेश्चन नंबर जो थर्ड है उसको क्या सॉल्व करेंगे, तो इस इसे भी सेम सेम वैसे ही लिखेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले बोलोगे ना कि p x is equal to five x minus four है, तो बोलोगे कि putting putting x is equal to five by four, five by four put करना है, तो यहाँ पर p है तो p, x के जगह पे फाइव बाई फोर, ठीक है, यहाँ पर फाइव को फाइव, देखिए x का value five by four, five by four put कर दिए, और यहाँ पर माइनस फोर, यहाँ पर जब करोगे ना तो यहाँ देखिए फाइव और फाइव के पीछे मल्टीप्लाई का साइन है, ऐसा ऐसा है कुछ ये five by four multiply four, तो यहाँ पर जब सॉल्व करोगे ना तो यहाँ पर कितना आएगा फाइव फाइव ज़ा twenty five by four minus four, twenty five by four minus four आ गया। और जब इसको सॉल्व कैसे करेंगे तो इसको सॉल्व करने के लिए यहाँ पर वन लगा दो, यहाँ पर क्या कर दो वन लगा दो, फिर इक्वल टू, पहले पहले क्या करते हैं बच्चे, इसका इससे मल्टीप्लाई करते हैं, इसका इससे ट्वेंटी फाइव का वन से मल्टीप्लाई करोगे ट्वेंटी फाइव, माइनस है तो माइनस, फोर का फोर से, इसका इससे क्रॉस मल्टीप्लाई, फोर का फोर से सिक्सटीन, फिर उसके बाद फोर का वन से फोर, ट्वेंटी फाइव में से सिक्सटीन का माइनस करोगे तो आता है नाइन, और नाइन बाई फोर, क्या नाइन बाई फोर जीरो के इक्वल आया, क्या नाइन फोर जीरो के इक्वल आया, तो नहीं बच्चे नाइन फोर जीरो के इक्वल नहीं आया। तो आप बोलोगे कि since p five by four is not equal to zero, p five by four, p of five by four क्या है जीरो के इक्वल नहीं है, therefore therefore x is equal to five by four is not the zeros of polynomial. बस यही क्या आ गया आपका प्यारा सा आंसर आ गया। अब देखिए question number four, question number four क्या है, y square minus one, y square minus one. तो देखिए ना बच्चे इस इसमें क्या है बच्चे, दो दो वैल्यू पुट करना है, y का वैल्यू एक बार वन पुट करना है और एक बार माइनस वन पुट करना है, तो दोनों पुट करेंगे तो बोलेंगे कि since p y is equal to y square minus one है, वाई स्क्वायर माइनस वन है, तो आप बोलोगे कि putting Putting y is equal to, अरे गलती से माइनस वन लिख दिया, तो चलो पहले माइनस वन को ही लिख लो, इसको बा-, बाद में लिखते हैं। Putting y is equal to minus one, तो माइनस वन पुट करेंगे ना, तो p को तो p लिख दिया, y का वैल्यू माइनस वन था माइनस वन लिख दिया, इज इक्वल टू y का value minus one to the power two minus one, minus one to the power two का मतलब होता है, ये देखिए ना, minus one to power two का मतलब होता है कि माइनस वन को मुझे टू टाइम्स लिखना है, तो माइनस माइनस हो गया प्लस और वन वन जा वन हो गया, तो यहाँ पर क्या हो गया, यहाँ पर आ गया वन और यहाँ पर माइनस वन था ही, प्लस वन माइनस वन क्या हो गया, जीरो हो गया। और जीरो जब आ गया ना तो आप बोलोगे ना कि since, since p minus one is equal to zero, p minus one क्या है, जीरो के इक्वल है, therefore, therefore, therefore y is equal to minus one is, is zeros of given polynomial. और यही क्या है बच्चे, आपका प्यारा सा आंसर है, ठीक है ना। अब y is equal to minus one तो पुट कर दिए, अब क्या करना है बच्चे, y is equal to one, one put करना है। क्या, क्या पुट करना है, y is equal to one put करना है। तो अब, अब आप बोलोगे कि पुटिंग या फिर अगेन, अगेन पुटिंग या now putting, now putting y is equal to one, y is equal to one put करेंगे ना तो बोलेंगे ना कि ना देखिए p है तो p लिख दिए, y का वैल्यू वन को वन लिख दिए, y का value one to the power two minus one, one to the power two का मतलब होता है कि वन को टू टाइम्स लिखना है, तो वन को जब टू टाइम्स लिखेंगे ना तो कुछ ऐसा होगा, one multiply one, one multiply one क्या होता है, वन होता है, तो यहाँ पर आ गया वन और यहाँ पर क्या आ गया माइनस वन, क्या आ गया माइनस वन आ गया। तो बोलोगे कि, बोलोगे कि, बोलोगे कि यहाँ वन माइनस वन क्या हो गया बच्चे, जीरो के इक्वल आ गया, वन माइनस वन क्या हो गया बच्चे, जीरो के इक्वल आ गया। तो वन माइनस वन भी क्या है, जीरो के इक्वल है, तो ये भी क्या होगा बच्चे, इसका जीरो होगा, ठीक है। तो बोलोगे कि ये जीरो के इक्वल आ गया है, तो आप बोलोगे कि since p of one zero के इक्वल है, therefore y is equal to one क्या होगा, जीरो ऑफ पॉलिनोमियल होगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट जो है वो क्वेश्चन नंबर फाइव है, क्वेश्चन नंबर फाइव को सॉल्व करते हैं। तो ये क्वेश्चन नंबर फाइव क्या बोला जा रहा है, तो क्वेश्चन नंबर फाइव है p t is equal to t plus one t minus two, और टी का वैल्यू क्या करना है, एक बार प्लस वन पुट करना है, एक बार minus one minus two put करना है। तो देखिए यहाँ पर मैं बोलूँगा कि p t is equal to t plus one और टी माइनस टू है, तो मैं बोलूँगा कि putting, putting t is equal to plus one, t is equal to plus one मतलब कि वन पुट करना है। तो यहाँ पर मैं बोलूँगा कि पी को पी लिख दिया, टी के जगह पे वन लिख दिया, टी के जगह पे वन प्लस वन, टी के जगह पे वन माइनस टू था ही, वन प्लस वन टू हो गया। नंबर सॉरी ब्रैकेट और bracket multiply sign, plus minus minus होता है, तो टू में से वन को माइनस करूँगा तो वन आएगा, ग्रेटर नंबर है टू, साइन है माइनस का तो माइनस लगा दूंगा, ठीक है ना। यहाँ पर टू वन जा टू और प्लस माइनस माइनस, तो बोलोगे कि since p, p one is not equal to zero, P one देखिए माइनस टू आया मतलब कि जीरो के इक्वल नहीं है, तो therefore, therefore, therefore t is equal to one Is not the sorry not the zeros of given polynomial, और यही क्या हो गया आपका प्यारा सा आंसर हो गया। ठीक है, नेक्स्ट आप माइनस टू पुट करूंगा तो मैं बोलूँगा कि putting, putting t is equal to minus two, तो देखिए p को तो मैं p लिख दिया, t की जगह पे क्या लिख दूंगा बच्चे माइनस टू, t की जगह पे क्या लिख दूंगा माइनस टू, यहाँ पर प्लस वन है ही, t की जगह पे माइनस टू और यहाँ पर माइनस टू था ही, ठीक है ना। माइनस टू प्लस वन मतलब कि माइनस प्लस माइनस होता है, तो टू में से वन को माइनस करूंगा तो वन आएगा, ग्रेटर नंबर है टू, साइन है माइनस तो माइनस हो गया, दोनों के बीच में मल्टीप्लाई का साइन तो मल्टीप्लाई लग जाएगा, माइनस माइनस प्लस होता है तो टू प्लस टू फोर हो गया, साइन है माइनस का तो माइनस लगा दिया तो ब्रैकेट लगा दूंगा यहाँ पर, माइनस माइनस प्लस हो गया, फोर वन जा फोर हो गया, तो कितना आंसर आया फोर आया। तो बोलोगे कि since p minus two is not equal to zero, zero के इक्वल नहीं है, therefore t is equal to minus two is not the zeros of polynomial, और यही क्या हो गया आपका प्यारा सा आंसर हो गया। ठीक है, तो I think आपको इतना समझ में आ गया होगा। अब देखिए नेक्स्ट क्या है, क्वेश्चन नंबर सिक्स। क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या है, P x is equal to L x plus m. अब देखिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन ये है, तो इसमें बोला जा रहा है कि P x is equal to L x plus m, x is equal to minus m by L put करना है। तो बोलोगे कि P x is equal to L x plus m है, तो बोलोगे कि putting, putting x is equal to minus m by L, m by L है ना, तो देखो पी को तो पी लिख दिया, एक्स की जगह पे minus m by L is equal to L की जगह पे एल, एक्स की जगह पे माइनस एम बाई एल और प्लस एम तो था ही, तो एल और मल्टीप्लाई ब्रैकेट के जो मल्टीप्लाई का साइन है तो यहाँ पर multiply minus m by L, यहाँ ब्रैकेट दे दो क्योंकि दो साइन साथ में आ गया है। यहाँ पर देखोगे ना तो बोलोगे ना कि ना ये डिनोमिनेटर का एल न्यूमरेटर का एल से क्या हो जाएगा कट जाएगा और वन आंसर आएगा कटने पर, ठीक है ना। तो यहाँ पर बोलोगे कि वन मल्टीप्लाई, यहाँ पर लिख लो, बोलोगे कि वन मल्टीप्लाई एम, एम होगा और प्लस माइनस माइनस होगा और यहाँ पर प्लस एम है, माइनस एम प्लस एम हो जाएगा जीरो। तो आप बोलोगे कि since P minus m by L is equal to zero है, therefore x is equal to minus m by L is zeros of zeros of given polynomial.
और यही क्या है बच्चे, आपका प्यारा सा आंसर है, ठीक है ना। तो आई थिंक समझ में आ गया होगा। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन जो क्या है, इस, इस क्वेश्चन नंबर थ्री का लास्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सेवन। देखिए तो यहाँ पर बोलोगे ना कि P R is equal to three R square minus one है, तो बोलोगे कि पुटिंग, बच्चे देखिए हर बार वही कर रहे हैं जो करते आ रहे हैं ना, putting r is equal to minus one by root three, तो यहाँ पर बोलोगे कि पी को पी लिख दिया, r is equal to minus one by root three, three को थ्री लिख दिया, r is equal to minus one by root three और पावर क्या है बच्चे टू, तो टू लिख दिया और यहाँ पर है माइनस वन, ठीक है ना, इक्वल को इक्वल लिख दिया। यहाँ पर थ्री को मैंने थ्री लिख दिया और थ्री और ब्रैकेट के बीच में है मल्टीप्लाई का साइन, तो मल्टीप्लाई लगा दिया। अब देखिए ना इसको सॉल्व करते हैं, इसको रफ में सॉल्व किया करो, ठीक है ना, तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। इस थोड़ा सा आप अच्छे से कंसाइज करके इसको लिख सकते हो। तो minus one by root three का पावर टू है, मतलब कि minus one by root three को आपको टू टाइम्स लिखना है क्योंकि पावर में टू है। तो माइनस माइनस क्या हो गया, प्लस हो गया, ठीक है ना, वन वन जा वन हो गया, रूट थ्री रूट थ्री कितना होता है बच्चे, थ्री होता है। तो सॉल्व करने पे कितना आ गया, ये सॉल्व करने पे आ गया वन बाय थ्री और माइनस वन तो था ही यहाँ पर। आगे देखिए ना, न्यूमरेटर का थ्री डिनोमिनेटर के थ्री से क्या होगा, कट जाएगा और आंसर आएगा वन, ठीक है ना। तो वन का वन से मल्टीप्लाई करोगे तो वन आंसर आएगा, माइनस वन तो था ही यहाँ पर, तो वन माइनस वन क्या हो गया, जीरो हो गया। तो जीरो आ गया, मतलब कि सॉरी आंसर नहीं होगा, सॉरी सॉरी सॉरी। तो बोलोगे कि since p minus one by root three is equal to zero, therefore x, x नहीं है, therefore r is equal to minus one by root three is zeros of given polynomial. और यही क्या हो गया आपका, अब हो गया ये प्यारा सा आंसर। नेक्स्ट अभी देखिए अभी क्या किए, r is equal to minus one by root three put किए। अब क्या करेंगे, r is equal to one by root three put करेंगे, ठीक है। तो बोलोगे कि now putting, now putting r is equal to one by root three, तो यहाँ पर बोलोगे कि p को तो p लिख दिया, r का value one by root three is equal three को थ्री लिख दिया, देखिए थ्री को थ्री लिख दिया, r का वैल्यू क्या है बच्चे, आर स्क्वायर है ना, तो वन बाय रूट थ्री का पावर टू माइनस वन है। देखिए वन बाय थ्री को तो थ्री लिख दिया, मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई लगा दिया, और वन बाय रूट थ्री का पावर टू है, मतलब कि वन बाय रूट थ्री को आपको टू टाइम्स लिखना है, ठीक है ना। तो वन मल्टीप्लाई वन वन हो गया, root three root three three हो गया, तो यहाँ पर कितना आंसर आ गया, वन बाय थ्री आंसर आ गया, और माइनस वन तो था ही। अब देखिए ना यहाँ से न्यूमरेटर का थ्री डिनोमिनेटर का थ्री का कट जाएगा, तो यहाँ पर आएगा वन और वन आएगा, ठीक है ना। यहाँ पर भी वन और वन आएगा, ऐसे कर सकते हो आप। फिर यहाँ पर क्या आ जाएगा, तो वन मल्टीप्लाई वन वन हो गया, और यहाँ पर है माइनस वन, तो वन माइनस वन क्या आ गया, जीरो आ गया। तो आप बोलोगे कि since P one by root three is equal to zero, is equal to zero है। तो बोलोगे कि therefore x is equal, अरे therefore r is equal to one by root three is zeros of polynomial. और यही क्या है बच्चे, आपका प्यारा सा आंसर है। ठीक है, तो आई थिंक आपको इतना समझ में आ गया होगा। तो देखिए हम लोगों ने क्या क्या कर लिया, इसी के साथ हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर थ्री का, क्वेश्चन नंबर थ्री का वन टू सेवन तक आपको सॉल्व करके दिखा दिया गया है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर फोर, अब अब क्वेश्चन है कि फाइंड द जीरोस। अब हम लोग को जीरोस फाइंड करना है ऑफ द फॉलोइंग पॉलिनोमियल का। तो कैसे फाइंड करते हैं, तो मैं आप लोग को सबसे पहले question number first, sorry question number fourth का फर्स्ट बताता हूँ, समझाता हूँ। तो देखिए सॉल्व कैसे करेंगे, तो हम लोग सबसे पहले क्या करते हैं, जब भी जीरोस फाइंड करना होता है ना, तो हम लोग सबसे पहले क्वेश्चन लिखते हैं। तो हम लोग बोलेंगे कि P x is equal to x plus six है। तो सबसे पहले क्या करेगा, क्वेश्चन लिखेगा, और क्वेश्चन लिखने के बाद क्या करेगा, पी एक्स के जगह पे पी ऑफ एक्स जो है ना, पी ऑफ एक्स जो है, पी ऑफ एक्स के जगह पे क्या करेगा, जीरो लिख दीजिएगा। तभी आप क्या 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 कर पाएंगे, जीरोस फाइंड कर पाएंगे। यहाँ पर जीरो के इक्वल जीरो लिख, लिख दीजिएगा इसके जगह पे, और यहाँ पर एक्स प्लस सिक्स, यहाँ पर जीरो को जीरो लिख दिए, प्लस सिक्स है ना, इस साइड जाएगा तो माइनस सिक्स हो जाएगा, और यहाँ पर एक्स को एक्स, ठीक है ना, zero minus six minus six होता है इज इक्वल टू एक्स। तो यहाँ पर एक्स का वैल्यू क्या आ गया, माइनस सिक्स आ गया। तो इसको ऐसे करके लिख सकते हो x is equal to minus six. तो x is equal to minus six ही क्या है बच्चे, जीरोस ऑफ पॉलिनोमियल है। तो बोलोगे कि since, since x is equal to minus six is, since x is equal to minus six is a zero of the polynomial P x, और यही क्या हो गया आपका प्यारा सा आंसर हो गया। ठीक है, आई थिंक आपको समझ में आया होगा। अगर समझ में नहीं आया ना तो क्वेश्चन नंबर सेकंड देखिए, फिर सॉल्व करिए। तो क्वेश्चन नंबर सेकंड में सबसे पहले क्वेश्चन लिखेंगे कि P x is equal to x minus six है। मैंने बताया है ना कि जहाँ पर पी एक्स लिखा है ना, पी ऑफ एक्स लिखा है, वहाँ पर क्या लिखिए, जीरो लिख दीजिए, is equal to x minus six. Zero को जीरो लिख दिए, माइनस सिक्स है, इस साइड आएगा तो हो जाएगा प्लस सिक्स, और यहाँ पर एक्स, तो यहाँ पर जीरो प्लस सिक्स सिक्स होता है, और यहाँ पर एक्स, तो एक्स का वैल्यू क्या आ गया, सिक्स आ गया। तो आप बोल सकते हो कि सिंस, सिंस या देयर फॉर, सिंस मत लिखिए, देयर फॉर लिखिए, क्या लिखिए, देयर फॉर लिखिए, यहाँ पर गलती से लिख दिया हूँ since, therefore, therefore, therefore x is equal to six is a zero of the polynomial पी एक्स, और यही क्या हो गया आपका प्यारा सा आंसर हो गया। Question number three, question number three को देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है, P Y is equal to five Y है। तो यहाँ पर मैं क्या बोलूँगा कि P Y is equal to five Y है। यहाँ पर क्या करेंगे बच्चे, पी वाई की जगह पे जीरो लिख देंगे, ठीक है ना। यहाँ पर फाइव वाई है, ठीक है, यहाँ पर जीरो को जीरो, देखिए ये मल्टीप्लाई में है ना वाई के साथ, तो इस साइड आएगा ना तो डिवाइड में, तो यहाँ पर y is equal to zero by five हो गया। और ज़ीरो को किसी भी नंबर से डिवाइड करने पर आंसर क्या आता है, ज़ीरो आता है। तो y का वैल्यू क्या आ जाएगा, ज़ीरो आ जाएगा। तो आप, आप बोल सकते हो कि therefore y is equal to zero is a zero of the polynomial P Y. P Y है ना यहाँ पर, इसलिए पी वाई लिख रहा हूँ। और ये क्या हो गया आपका प्यारा सा आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, question number fourth. Question number fourth क्या बोल रहा है कि P T is equal to A T comma A not is equal to zero. तो बच्चे ये, ये जो फालतू में लिखा है ना, इसको, इसको भूल जाओ कि ये सब कुछ लिखा है, इसको भूल जाओ कि ना यहाँ पर कुछ लिखा है। बस आपको ये, ये, ये फाइंड करना है कि यहाँ पर देखिए ना A not is equal to zero है, A not is equal to zero है मतलब कि आपको देखिए ब्रैकेट में क्या दिया है, ब्रैकेट में एक्स दिया है मतलब आपको एक्स का वैल्यू निकालना है, ब्रैकेट में एक्स दिया है मतलब आपको एक्स का वैल्यू निकालना है, ब्रैकेट में वाई दिया है मतलब आपको वाई का वैल्यू निकालना है, ब्रैकेट में टी दिया है मतलब आपको टी का वैल्यू निकालना है। किसका वैल्यू निकालना है, टी का वैल्यू निकालना है। तो आप सबसे पहले बोलोगे यहाँ पर, यहाँ पर बोलोगे कि, आ, बोलोगे कि यहाँ पर है P T, P of T, इसको पढ़ते हैं पी ऑफ टी पढ़ते हैं ना, तो यहाँ पर इसकी जगह क्या लिख दोगे, जीरो लिख दोगे, और यहाँ पर ए टी, आपको टी का वैल्यू निकालना है तो टी को यहीं पर छोड़ देना, जीरो, ए मल्टीप्लाई में है तो डिवाइड में, तो zero divide by any number क्या होता है, जीरो होता है। तो टी का वैल्यू क्या आ जाएगा, यहाँ से भी जीरो आ जाएगा, जैसा कि इस केस में आया था। तो बोलो, बोल सकते हो कि therefore T is equal to zero is a zero of the polynomial, यहाँ पी टी है तो यहाँ पर पी टी, और ये क्या हो गया आपका प्यारा सा आंसर हो गया। ठीक है, आई थिंक आपको समझ में आया होगा। तो देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव क्या है, तो क्वेश्चन नंबर फाइव है कि आप बोलोगे ना कि P R is equal to C R plus D है। तो देखिए ना यहाँ, यहाँ पर भी वही लिखा हुआ है कि C R plus D not is equal to zero. देखिए इसका बच्चे मतलब बहुत कुछ है, लेकिन ना अभी आप लोगों को समझने का जरूरत नहीं है, यहाँ पर बता देता हूँ ना, बताता हूँ, रुक जाइए इस क्वेश्चन में ना कि क्या है इसका मतलब। देखिए तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर देखिए आर है मतलब आपको आर का वैल्यू निकालना है, तो यहाँ पर क्या करोगे, इसको जीरो के इक्वल रख दोगे, यहाँ पर सी आर प्लस डी, तो यहाँ पर जीरो को जीरो प्लस डी को उधर साइड भेजो पहले, तो हो जाएगा माइनस डी, और यहाँ पर सी आर, तो zero minus D minus D ही होता है, तो यहाँ पर सी आर, आपको आर का वैल्यू निकालना है तो आर को यहीं पर छोड़ दो, ये इसके साथ मल्टीप्लाई में है, इधर आएगा तो डिवाइड में, तो आर का वैल्यू क्या आ गया बच्चे, माइनस डी बाई सी आ गया, माइनस डी बाई सी आ गया। तो आप बोलोगे कि therefore R is equal to minus d by c is a zero of the polynomial P R, P R. और यही क्या है आपका प्यारा सा आंसर है, ठीक है ना। अब देखिए ना यहाँ पर ना बोला क्यों है कि c not is equal to zero होना चाहिए, इसलिए बोला है ना कि अगर सी जीरो हो जाएगा तो किसी भी नंबर को अगर आप जीरो से डिवाइड करोगे ना तो नॉट डिफाइन आता है। क्या आता है? नॉट डिफाइन आता है। इसलिए यहाँ पर भी क्या बोला था कि a not is equal to zero, अगर ए जीरो हो जाएगा तो जीरो बाई जीरो क्या होता है बच्चे? नॉट डिफाइन होता है, और मैथ में नॉट, नॉट डिफाइन आंसर नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। तो बच्चे इसी रीजन से क्या बोला है कि c not is equal to zero और यहाँ पर a not is equal to zero बोला है। अब नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्या है, क्वेश्चन नंबर सिक्स। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स को मैंने भी यहाँ नोट कर दिया है। अब देखिए समझाता हूँ यहाँ पर, तो सेम सेम ऐसे ही लिखेंगे यहाँ पर, तो बोलेंगे कि P U is equal to three u minus six है, इसको लिखेंगे जीरो के equal three u minus six, zero को जीरो लिख दिया, माइनस सिक्स इस साइड आएगा तो प्लस सिक्स, यहाँ पर three u, zero plus six six होता है, यहाँ पर थ्री यू, सिक्स को सिक्स लिख दिया, यू को यू लिख दिया, थ्री मल्टीप्लाई में इधर आएगा तो डिवाइड में, तो इस जब इसको डिवाइड करोगे ना तो थ्री वन जा थ्री टू जा, तो यहाँ पर टू बाय वन क्या होता है बच्चे, टू होता है, तो यू का वैल्यू क्या आ गया, टू आ गया। तो आप बोल सकते हो कि therefore u is equal to two is a zero of the polynomial P U, polynomial P U full stop. और ये क्या हो गया आपका प्यारा सा आंसर हो गया, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ पर क्या है, यहाँ पर है R S is equal to two S plus three है, तो यहाँ पर बोलोगे ना, ऐसे बोलोगे कि R S is equal to two S plus three है, तो आर एस को रख दोगे जीरो के इक्वल, यहाँ पर टू एस प्लस थ्री है, तो जीरो को जीरो प्लस थ्री इस साइड आएगा तो माइनस थ्री टू एस, ठीक है, zero minus three minus three होता है is equal to two S, minus three को माइनस थ्री, टू मल्टीप्लाई में है ना तो इधर आएगा तो डिवाइड में, तो एस का वैल्यू क्या आ गया बच्चे, minus three by two, minus three by two अब सॉल्व नहीं होगा ना, इसीलिए इसको यहीं यहीं पर छोड़ देंगे, ठीक है ना। तो आप बोल सकते हो कि therefore S is equal to minus three by two is a zero of the polynomial R S full stop. और ये क्या हो गया आपका प्यारा सा आंसर हो गया। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्या है बच्चे, P x is equal to root five minus x है, तो फर्स्ट टाइम तो क्वेश्चन लिखेंगे P x is equal to root five minus x, P x को लिख दिया मैं जीरो के इक्वल, Root five minus x, zero को जीरो, एक्स का देखिए एक्स है यहाँ पर तो एक्स का वैल्यू निकालना है, तो क्या करेंगे, रूट फाइव को मैं उस साइड भेजूंगा, या फिर ऐसा कर लो ना कि ना एक्स को उधर भेज दो, नहीं नहीं सर आप तो रूट फाइव को उधर भेजिए, चलिए रूट फाइव को भेज सकता हूँ, एक्स को भेजोगे ना तो ना ज़्यादा ईजी रहेगा। देखिए ना एक्स को भेजोगे तो क्यों ईजी रहेगा, एक्स को अगर इधर भेजोगे ना तो ना माइनस एक्स से इस साइड आएगा तो प्लस एक्स, और ये हो जाएगा root five, zero plus x, x होता है तो एक्स का वैल्यू क्या आ गया, रूट फाइव आ गया। अगर आप लोग को दिक्कत हो कि नहीं सर आप तो क्या, क्या, क्या करिए इसको उधर भेजिए, जैसा कि बनाते आ रहे हैं। तो देखिए यहाँ पर था zero is equal to root five minus x था, तो ये थोड़ा लंबा जाएगा तो बोलो कि जीरो को जीरो प्लस रूट फाइव है, देखिए यहाँ पर क्या है प्लस, प्लस रूट फाइव से जाएगा तो minus root five is equal to minus x, zero minus root five ये होता है minus root five is equal to minus x, ठीक है ना, minus root five is equal to, देखिए एक्स को यहाँ पर छोड़ देंगे, देखिए यहाँ पर क्या लिखा है, यहाँ पर लिखा हुआ है वन, क्या लिखा हुआ है वन, अगर ध्यान दो ना तो यहाँ पर वन लिखा हुआ है, तो ये माइनस वन इधर जाएगा ना तो ये देखिए मल्टीप्लाई में इधर जाएगा तो डिवाइड में जाएगा, तो माइनस से माइनस कट जाएगा, तो यहाँ पर रूट फाइव, रूट फाइव को वन से डिवाइड करो तो कितना आएगा रूट फाइव आएगा, तो एक्स इज इक्वल टू क्या आएगा रूट फाइव ही आने वाला है, चाहे कुछ कैसे भी सॉल्व करो x is equal to root five ही आएगा। तो आप बोल सकते हो कि therefore x is equal to root five is a zero of the polynomial, और यही क्या है आपका प्यारा सा आंसर है, ठीक है। तो I think आपको इतना समझ में आ गया होगा। अब देखिए ये, ये क्वेश्चन को, ये लास्ट क्वेश्चन है इस एक्सरसाइज का। तो सबसे पहले मैं Q T, Q of t is equal to one by two t minus two by three है, इसको मैं क्या करूँगा जीरो के इक्वल रख दूंगा, तो जीरो के इक्वल लिख दिया, यहाँ पर one by two t minus two by three, यहाँ पर जीरो को जीरो है, माइनस टू बाई थ्री इस साइड आएगा तो क्या हो जाएगा plus two by three is equal to one by two t, zero plus two by three two by three ही होता है, यहाँ पर वन बाई टू टी हो गया, टू बाई थ्री को टू बाई थ्री लिख दिया, टी को टी लिख दिया। देखिए यहाँ पर ना बच्चे मल्टीप्लाई में है, तो बच्चे याद रखिए जो मल्टीप्लाई में रहता है ना वो जाता है डिवाइड में, और जो डिवाइड में रहता है वो जाता है मल्टीप्लाई में। फिर से जो मल्टीप्लाई में है टी के साथ वो गया डिवाइड में, जो टी के साथ डिवाइड में है वो गया मल्टीप्लाई में। तो यहाँ पर देखोगे ना तो टू टू जा फोर और थ्री वन जा थ्री, तो टी का वैल्यू क्या आ गया फोर बाय थ्री आ गया। तो अब आप बोल सकते हो कि therefore t is equal to t is equal to four by three is a zero of the polynomial.
और यही क्या हो गया बच्चे, आपका प्यारा सा आंसर हो गया। और इस तरीके से बच्चे हम लोगों ने क्या क्या कर लिया, exercise 4.2 concept as well as exercise के सारे क्वेश्चन के साथ हम लोगों ने क्या कर लिया, इसको सॉल्व कर लिया है बच्चे। तो यहाँ पर क्या होता है, ये वीडियो ओवर होता है। इसके बाद ना वीडियो के आगे ना आप लोग को क्या होगा, आ, जो भी मैंने आज पढ़ाया है ना उन सारे का क्या होगा, आप लोग को नोट्स प्रोवाइड होगा, ठीक है। तो अगर आप लोगों को ये वीडियो और मेरा मेहनत पसंद आता है तो please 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 video को लाइक करिए, कमेंट करिए और इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.